चार चीज़ों के बारे मैं बात करेंगे एक ही वीडियो में अर्ली रिवीउज योद्धा के जहाँ पे भी जो दो-तीन मैंने देखे है दो-तीन नहीं एकचली एक-दो ही देखे जहाँ पे उसको अच्छे खासे रेटिंग्स मिले तीन-तीन.5 ऐसे और बस्तर के जो अर्ली रिवीउज है जो रेटिंग्स वाइज अगर मैं बात करूँ एक ही देखने को मिला है फाइट अफाइट अफाइट रेटिंग्स उसको आए है हाड हीटिंग, हाड हीटिंग, बेजड अन ट्रू स्टोरी, थ्रीलर, ऐसा उसको बोला गया है योद्धा की बार करो तो एक्शन सीन्स की तारीफ हुई है, सिद्धार मलोतर के काम की भी तारीफ हुई है पर डारेक्शन को लेके थोड़ा सा क्रिडिसिजम मिला है, देखने को मिला है अट प्रेजेट जो भी अर्ली रिविउज है वो मैं बता रहा हूँ बाइदेवे, एडवांस बुकिंग की बात करते हैं, योद्धा क्या करेगी, क्या नहीं देखो है, एडवांस बुकिंग लगबख 1.1 करोड के असपास होना क्या सच में 7-8 करोड का जो ट्रेड्स बोल रहा है कि डेवान आएगा वाकिंग ओडियन्स आएगी तो आएगा भाई, मुझे फिर भी डाउट है विर्वे मैं 6.5 करोड की ओपनिंग एक्स पे कर रहा हूँ, चलो ठीक है, हो सकता है 7 करोड जो ट्रेड्स के अकॉर्डिंग हो रहा है वह बोल रहे हो जाएगा, लेकिन बजेट अच्छा खासा है फिल्म का ये नहीं कि सिर्फ एकी दिन, मुवी को रोज अच्छा खासा कमाना पड़ेगा तो वॉकिंग ओडियंस बहुत मैटर करेगी मंडे से सैटर्डे संडे भी धग जाएगा, वही काम हो जाएगा पर ओपनिंग बहुत मैटर करती है, ओपनिंग अगर अंडर फाय हो गई जो कि मुझे लगता नहीं होगी, तो फर्स डे फिनिश भी बोल सकते हैं पाच करोड से नीचे तो सोचना भी मत, अगर होता है तो बहुत मुश्किल में फसेगी योद्दा रही बात, बस्तर दनङसल स्टोरी उसके बारे मैं अट प्रेजन्ट मैं कल उसका आपको पूरा बजएड भी बताऊंगा कलेक्शन कितना हो सकते है, वो भी बताऊंगा, अट प्रेजन्ट उसका जो अडवांस बुकिंग वाली फिल्म है नहीं, उसका बहुत सी डिटेल दूँगा योद्धा का भी दूँगा पर एक अंदाजा है कि वैं प्रेडिक्शन आप बोल रहे थे कि करो इस फिल्म का तो योद्धा माइट भी 7-8 करोड टाइप का आप मान के चलो